Pink line का कंस्ट्रक्शन जो मेट्रो बनाई जा रही है Pink line, तो देख सकते हो उधर से आ रही है शिव विहार से निकलती हुई ऐसा गोकुलपुरी होते हुए, और गोकुलपुरी का ये स्टेशन है, देख सकते हैं ये जा रहा है लोनी के लिए लास्ट में। और देख सकते हैं उस पर ही यहाँ पर ये फ्लाईओवर को क्रॉस करवाया जाएगा, तो उसका कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। देख सकते हैं ये फाउंडेशन बनाने का वर्क चल रहा है यहाँ पर, काफ़ी लंबा चौड़ा ये पिलर बनाया जाना है। तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से ये फाउंडेशन बनाया जाता है, जो कि आप लोगों को सरिया सरिया देखने के लिए मिलेगा। और उधर देखिए वो पिलर भरा जा रहा है, फिर उसके बाद में पिलर कैपिंग का काम किया जाएगा। और देख सकते हैं ये रास्ता कहाँ से आ रहा है, Shahdara, Seelampur, G T B hospital, Yamuna Vihar से ये रास्ता आ रहा है, ये देख सकते हैं। तो ऐसे ये घूमता हुआ और ये घूम जाएगी इधर की साइड में गई, तो वहाँ पर एक आधा पिलर भर दिया गया है, उधर के ऐसा क्रॉस करवाया जाएगा इस तरीके से ऐसा। तो हम चल रहे हैं आगे की साइड में, दिखाते हैं आपको डबल डेकर जो मेट्रो बनाई जा रही है, कौन सा स्टेशन बनाया जा रहा है डबल डेकर का, वो भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो बने रहिए K. P Sant के साथ में गाइस। तो चलिए चलते हैं ना देर करते हुए। दोस्तों देख सकते हैं ये आधा पिलर भर दिया गया है, देख सकते हैं ये। अब इसके ऊपर और भी अभी इसमें सरिया लगाए जाएंगे, फिर और ऊपर किया जाएगा। जैसे कि जैसे उनकी हाइट देख सकते हैं पीछे वाले पिलर की, देखो कितनी ज़्यादा हाइट दे रखी है। फिर ये नीचे ऐसे होता चला जाएगा, क्योंकि आगे भी आप लोगों को दिखाएंगे, आगे सिग्नेचर ब्रिज भी आने वाला है, वो भी दिखाएंगे आप लोगों को। कंस्ट्रक्शन आप लोग देख सकते हैं ये Pink line का पहली बार मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो बढ़ते हैं यहाँ से आगे और दिखाते हैं आपको आगे का कंस्ट्रक्शन के कितना इस पर Pink line पे काम हो चुका है और कौन कौन से स्टेशन आगे पड़ेंगे। तो आप बने रहिए और आपको बताते हैं। तो देख सकते हैं जो पिलर ये हैं बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं बन के, इन पर बस अब पियर कैप का काम होना बाकी रह गया है। और यहाँ से आपको बता दूं कि ये यमुना विहार और bhajanpura के बीच में जो एक पॉइंट चार किलोमीटर का वायोडक्ट तैयार किया जा रहा है, यानी कि डबल डेकर मेट्रो बनाई जा रही है Pink line. तो देख सकते हो उसके आर्म्स को ये स्टैंड करने का काम चलने लगा है, क्योंकि अभी ये इसके कैप जोड़े जाएंगे। तो कुछ हिस्सा ये है दो तीन पिलर का, फिर ये बीच में ऊपर आ जाएगी। फिर इसके जैसे ही हम आगे चलेंगे तो आप लोगों को आगे देखने के लिए मिलेगा कि वहाँ पर कितना काम हो चुका है डबल डेकर का, क्योंकि डबल डेकर सबसे ऊपर चढ़ेगी Pink line metro, उसके नीचे वाहन चलेंगे और उसके नीचे भी जो ग्राउंड फ्लोर का है वो भी उस पर वाहन चलेंगे और उसके ऊपर भी वाहन चलेंगे, क्योंकि यमुना विहार और bhajanpura के बीच में गाइस बहुत ज़्यादा कंजक्शन एरिया है। तो इस वजह से यहाँ पर ये double decker metro pink line बनाई जा रही है। देख सकते हैं आप लोग ये Pink line का डबल डेकर का यहाँ पर ये पिलर बने हुए हैं, जो कि इन पर पिलर कैप बनाया जाएगा, फिर इन पर आर्म्स को स्टैंड किया जाएगा राइट और लेफ्ट में, फिर इस पर गाटर लॉन्चिंग की जाएगी, तब जाके आपको दिखाई देगा। तो आप लोगों को अभी दिखाएंगे आगे जो स्टेशन आएगा Yamuna Vihar का और bhajanpura का, क्योंकि bhajanpura राइट में है और यमुना Yamuna Vihar लेफ्ट में है, तो उसी का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। देख सकते हैं ये डबल डेकर का वही है, डबल डेकर का जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है वो आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। तो ये आर्म्स को स्टैंड करने का काम चल रहा है और इसके ऊपर पिलर बनाए जा रहे हैं अब, जो कि इसका फर्स्ट फ्लोर था वो तो उस पर बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसके ऊपर का फ्लोर बनाया जा रहा है जिस पर Pink Line Metro दौड़ेगी। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये डबल डेकर मेट्रो बनाई जा रही है, मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा जिस पर ये क्या नाम है यमुना Yamuna Vihar और bhajanpura के बीच में ये डबल डेकर देख सकते हैं इस तरीके से ये बनाया जा रहा है। तो इस पर आपको बता दी आर्म्स को बाहर कर दिया है और इस पर गाटर लॉन्चिंग कर दी गई है। तो गाटर भी एक दूसरे से बिल्कुल कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये आपको बता दूं कि ये होने वाला है वन पॉइंट फोर किलोमीटर का। इस पर वाहन दौड़ेंगे और ऊपर भी वाहन चलेंगे, नीचे भी चलेंगे और सबसे ऊपर मेट्रो चलेगी, जैसा जयपुर के अंदर बनाया गया है। और आप लोगों ने जयपुर की वीडियो नहीं देखी है तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप लोग जाके देख लेना। देख सकते हैं सबसे ऊपर मेट्रो चलेगी और उसके बीच में चलेंगे वाहन, four wheeler, two wheeler, three wheeler और नीचे भी चलेंगे इसके ग्राउंड फ्लोर पे भी। तो देख सकते हैं यहाँ से हम निकलते हुए चलेंगे। आपको बता दूं दोस्तों कि अब आने वाला है खजूरी खास का स्टेशन, वो आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। इस फ्लाईओवर को जैसे ही हम फ्लाईओवर पे चढ़ेंगे वैसे ही आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। और आपको देखने के लिए मिलेगा इसमें आठ स्टेशनों वाला four point twelve point eighty twelve point fifty eight kilometre लंबा कॉरिडोर उत्तर और पूर्व उत्तर दिल्ली को जोड़ेगा। और एक बार बनकर तैयार हो जाने के बाद यमुना विहार, भजनपुरा, खजूरी खास, सोनिया विहार, सूरघाट, जगतपुरा गांव, झरोदा माजरा और बुराड़ी को delhi metro के नक्शे पर शामिल कर दिया जाएगा गाइस। तो देख सकते हैं ये खजूरी खास का स्टेशन आ गए, आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो। और अभी जो अगला स्टेशन आने वाला है वो आने वाला है खजूरी खास का। देख सकते हैं ये खजूरी खास का स्टेशन बनाया जा रहा है यहाँ पे। और आपको बता दूं यहाँ पर अभी कंस्ट्रक्शन चल ही रहा है क्योंकि इन पे पिलर कैप का काम किया जाना है और इस पे पिलर भरे जाएंगे। तो इन पर देख सकते हैं सेटिंग लगा दी गई है जो कंक्रीटिंग की जाएगी उस पर। और अब इस पर हम चढ़ जाएंगे ऊपर।
तो आज मैं आप लोगों को ये देख सकते हैं जो ये फ्लाईओवर आ गया, एक खजूरी खास का फ्लाईओवर, ये खजूरी खास का फ्लाईओवर है, इसके बगल में ही स्टेशन बनाया जा रहा है। तो देख सकते हैं अभी यहाँ पर पिलर कैप का काम चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये मशीनें लगी हुई हैं साइड में। जब हम उधर से लौटेंगे तब आप लोगों को अच्छा देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर पिलर कैप का काम किया जाना है बस, और आगे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा दोस्तों कि दिल्ली का सिग्नेचर ब्रिज कैसा बना हुआ है। देख सकते हैं ये है खजूरी खास का स्टेशन, ये यहाँ पर बनाया जाएगा। और इसके बाद में सोनिया विहार, सोनिया विहार का स्टेशन बनाया जाएगा। फिर उसके बाद में आ, आ जाएगा सूरघाट, जो कि यमुना रिवर के किनारे पे ही बनाया जा रहा है सूरघाट का स्टेशन गाइस। देख सकते हैं आगे ये सामने जो सबसे ऊंचा वो दिखाई दे रहा आप लोगों को, वही है सिग्नेचर ब्रिज दिल्ली का गाइस। देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें, ये आ चुका है सिग्नेचर ब्रिज जो कि बना हुआ है। और ये केजरीवाल सरकार ने इसका उद्घाटन किया था पहले, काफ़ी लंबा चौड़ा और एक पिलर पे ही इसका ब्रिज बनाया गया है यमुना रिवर का। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो अपनी आंखों से। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए K. P Sant को लाइक शेयर कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा गाइस। तो देख सकते हैं ये है यमुना रिवर, दोनों साइड में देख सकते हैं किस तरीके से ये स्टैंड किया गया है इसको, ब्रिज को। और इसके बगल में ही ये Pink line की लाइन बनाई जा रही है यमुना रिवर पर। जो यमुना रिवर की जो ब्रिज बनाया जा रहा है Pink line का, वो देख सकते हैं किस तरीके से ये बनाया जा रहा है। तस्वीरें आप लोग अपनी आंखों से देख सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो गाइस। ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे ही कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड मैं वीडियोस आप लोगों के बीच में लाता रहता हूँ और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ गाइस। देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। और यहाँ से हम निकलते हुए चलेंगे आगे, और आगे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा सूरघाट का स्टेशन। ये देखिए, ये सूरघाट के सामने ही ये ब्रिज वो बनाया जा रहा पार्क, जो कि बहुत सुंदर पार्क बनाया जा रहा है। इसके अंदर पानी रहेगा पब्लिक के जाने के लिए, आने जाने के लिए। और ये यहाँ पर है सूरघाट का स्टेशन। ये यहाँ पर ये जो लगी हुई है पाइलिंग मशीन, यहाँ पर सूरघाट का स्टेशन होने वाला है। और जैसे ही हम इससे आगे चलेंगे तो आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा, ये सबसे लास्ट में है। और ये आपको बता दूं गाइस, बुराड़ी बुराड़ी क्रॉस करने के बाद में जो ग्राउंड पड़ा है आगे, और ऐसे ये मजलिस पार्क के लिए ये लाइन चली जाएगी। तो आप लोगों को अभी और बताने वाले, तो मजलिस पार्क के लिए देख सकते हैं इस रोड को क्रॉस कर रही है, ये इधर मजलिस पार्क के लिए जा रही है। और ये ग्राउंड पड़ा है और इसमें ये यार्ड है, कंस्ट्रक्शन यार्ड। देख सकते हैं आप लोग अपनी तस्वीरें आंखों से देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से इसको जॉइंट किया जाता है एक पिलर से दूसरे पिलर को। तो आपको बता दूं कि ये आर्म्स को रख दिया जाता है। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो। तो आपको बता दूं ये है दोस्तों बुराड़ी, metro station pink line. देख सकते हैं ये बुराड़ी का स्टेशन है गाइस, ये बुराड़ी के लिए जा रहा है अंदर रास्ता। आप लोग अपनी आंखों से देखो और ऐसे ये क्रॉस करते हुए इस रोड को क्रॉस कर जाएगी। तस्वीरें आप लोग अपनी आंखों से देख सकते हो। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए K. P Sant को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल को आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा गाइस। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो। आप दूसरा जो स्टेशन पड़ेगा वो पड़ेगा झरोदा माजरा। झरोदा माजरा का स्टेशन ये आगे पड़ने वाला है। देख सकते हैं अपनी आंखों से तस्वीरें। ये देखिए ये झरोदा माजरा स्टेशन ये है यहाँ पे, ये देखिए ये वाला, ये झरोदा माजरा का स्टेशन है। और जो जगतपुर जगत जगतपुर गांव का स्टेशन है वो है आगे। ये है झरोदा माजरा का स्टेशन यहाँ पे, इसके बगल में। और जैसे ही हम इसको क्रॉस करेंगे वैसे ही आ जाएगा जगतपुर गांव का स्टेशन गाइस। तो इससे हम रास्ते से जाते हुए और आपको दिखाएंगे अभी सोनिया विहार का स्टेशन कैसा है, वो भी आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा और आप लोगों को अभी दिखाएंगे। अब इसके बाद में जगतपुर गांव का स्टेशन आने वाला है आगे। ये यहाँ पर जगतपुर गांव का स्टेशन बनाया जा रहा है इस साइड में, ये मेरे लेफ्ट में। और ये हम आ रहे हैं अभी गाजीपुर की साइड से, जो गाजीपुर डंपिंग यार्ड है उसकी तरफ से आ रहे हैं। देख सकते हैं ये जगतपुर का स्टेशन है, जगतपुर गांव का। और ये बनाया जा रहा है सूरघाट का स्टेशन। ये देख सकते हैं ये सूरघाट का स्टेशन यहाँ पर होगा, क्योंकि ये यमुना रिवर के बगल में ही है सूरघाट, उसका स्टेशन बनाया जा रहा है इस जगह पे। तो देख सकते हैं दोनों तरफ कंस्ट्रक्शन चल रहा है, इन पे पिलर कैप का काम कर लिया गया है, पिलर कैप भरने का काम कर लिया गया है और इधर ये पिलर कैप लगाए जाने हैं, अभी नहीं लगाए गए हैं। और जैसे ही हम आगे को बढ़ेंगे वैसे ही हम सोनिया विहार के लिए चलेंगे, फिर आपको सोनिया विहार का भी स्टेशन दिखाएंगे कि सोनिया विहार के स्टेशन पर कितना कुछ वर्क हो चुका है कंप्लीट, वो भी आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। देख सकते हैं यह है Surghat Jagatpur station pink line जो बनाई जा रही है। और यहाँ से हम हो जाएंगे लेफ्ट, देख सकते हैं यहाँ पर जो पहले बता दूंगा, इससे पहले ये सिग्नेचर ब्रिज नहीं हुआ करता था, अब ये बाद में सिग्नेचर ब्रिज बनाया गया है। और ये सूरघाट का स्टेशन है यहीं बगल में यमुना के। और ये अगर हम सीधे जाते हैं तो चले जाएंगे हम राजघाट के लिए, और अगर पीछे जाते तो I B I S B T के लिए चले जाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ से ये स्टेशन यहाँ स्टार्ट हो जाता है और ये बजा बनाया जा रहा है ये सोनिया विहार का स्टेशन।
सॉरी ये है सोनिया विहार का स्टेशन यहाँ पर बनाया जा रहा है। तो देख सकते हैं ये पियर कैप बनाने का जो काम था वो बना लिया कर लिया गया है। अब इसको आर्म्स को स्टैंड करने का काम चलेगा दोनों साइडों में, फिर इसके ऊपर गाटर लॉन्चिंग की जाएगी, तब इसके ऊपर कुछ वर्क चलना स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आपको बता दूं कुछ तो पिलर पियर कैप का काम हो चुका है, कुछ पे बाकी बचा है। बाकी तो ये पिलर बिल्कुल पियर कैप बन चुके हैं, कंप्लीट हो चुके हैं। अब इन पे इन पे एक पिलर से दूसरे पिलर को कनेक्ट किया जाएगा क्रेन मशीन द्वारा। देख सकते हैं ये यहाँ से ये सोनिया विहार का स्टेशन स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। और जैसे ही हम आगे को बढ़ेंगे तो वैसे ही खजूरी खास का स्टेशन आ जाता है इसके फ्लाईओवर के बगल में ही। तो आप लोग वो भी देख लो, वो भी आप लोगों को देखने में अच्छा लगेगा। देख सकते हैं इस पर ये जो बायडक्ट है ये तो रख दिए गए हैं, क्लियर कर दिए गए हैं। जो राइट वाले हैं वो बचे हैं क्योंकि यहाँ पर डबल लाइन चलेगी, तो इस वजह से ये इसके स्टे ये बनाई गई है लाइन, ताकि यहाँ पर ये मजलिस पार्क ये खजूरी खास पर जाकर सोनिया विहार के बीच में ये यहाँ पर ट्रेन Pink line खड़ी हो सके, इसलिए ये डबल मतलब पिलर बनाए गए हैं दोनों साइड में, लेफ्ट में और राइट में गई, इसी वजह से बनाए गए हैं। तो अब ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए K. P Sant को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करो, और चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो कर लेना। नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही वीडियोस देखो K. P Sant के चैनल पर, K. P Sant लाता रहता है आप लोगों के बीच में और आप लोगों को एंटरटेन करता रहता है। देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। और आगे खजूरी खास आने वाला है, उसका भी आप स्टेशन देख सकते हो। खजूरी खास के स्टेशन पर, पर कितना कुछ वर्क हो चुका है कंप्लीट, वो भी आप लोगों को आंखों से देखो अपने देख सकते हैं। ये जैसे ही हम इस वायडक्ट को क्लियर करेंगे तो ये तो यहाँ तक के सोनिया विहार के बीच में और खजूरी खास के बीच में ये बिल्कुल लाइन क्लियर कर दी गई है। इस पर ये रख दिए गए हैं दोनों साइड में, एक पिलर से दूसरे पिलर को कनेक्ट कर दिया गया है। और ये अब यहाँ से स्टार्ट हो जाता है खजूरी खास का स्टेशन। तो खजूरी खास के स्टेशन पर देख सकते हो कितना कुछ वर्क अभी तक कंप्लीट कर लिया गया है और कितना कुछ जल्दी से जल्दी मतलब करने के चक्कर में ही लग रहे हैं, ताकि इसको लाइन को बहुत जल्दी बहुत तेज़ी के साथ में बनाया जा रहा है। तो यहाँ से ये स्टार्ट हो जाता है गाइस खजूरी खास का स्टेशन देख सकते हैं। ये पियर कैप बिल्कुल कंप्लीट कर लिए गए हैं। अब इन पे एक पिलर से दूसरे पिलर को कनेक्ट किया जाएगा, इस पे आर्म्स को स्टैंड किया जाएगा बाहर की तरफ दोनों साइडों में। यहाँ पर बनाया जा रहा है वो खजूरी खास का वो फ्लाईओवर है। और यहाँ से फिर ये डबल डेकर स्टार्ट हो जाएगी आगे की साइड में, यानी कि यमुना विहार और bhajanpura के लिए।
तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलिए आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत, बाय गाइस। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ में आप सभी से, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।